इस Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम RRB PO मेंस में जो जनरल अवेयरनेस में क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनके बारे में डिस्कशन करने वाले हैं। ये आप ही लोगों से हमें क्वेश्चंस मिले हैं, तो जितने भी मिले हैं वो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि Current Affairs का क्या ट्रेंड चल रहा है, किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं और आपको आने वाले जो आपके एग्ज़ाम्स हैं, Banking के एग्ज़ाम्स हैं, तो उनमें किस तरह से आपको जीएस तैयार करना चाहिए, कहाँ से पढ़ना चाहिए, ये भी मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। और Current Affairs Funda के जो सब्सक्राइबर्स हैं, जिन्होंने पीडीएफ ली हुई है, उनको भी ये एश्योर करूंगा कि आपने बिल्कुल सही Source चुना है, क्योंकि अंत में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि Current Affairs Funda का मटेरियल आपके लिए किस तरह से, अ, यूज़फुल साबित हुआ है। तो बिना देरी किए शुरू करेंगे इस सेशन को। अंत तक आप जरूर देखिएगा, काफ़ी कुछ आपको जानने के लिए आज मिलेगा। देखिए, पहले पूछा गया था कि रिलायंस जियो इन्फोकॉम के चेयरमैन तो आकाश अंबानी को नियुक्त किया गया। उसके बाद एक क्वेश्चन पूछा गया था, India gets elected to UNESCO panel on intangible cultural heritage for किस साइकिल के लिए, 2022-2026। देखिए, मैंने पूरा पूरी लाइन लिखी हुई है यहाँ पर, जो भी मुझे हिंट मिली है, तो हो सकता है क्वेश्चन किसी और तरीके से पूछा गया हो, पर एक बेसिक आइडिया आपको मिल जाएगा कि हाँ क्वेश्चन इस टॉपिक से था। आगे देखेंगे, इन्फोसिस के एमडी एंड सीईओ का नाम पूछा गया, सलील पारेख, चेयरमैन नंदन नीलेकानी है। उसके बाद केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट के बारे में पूछा गया, तो आप सभी जानते हैं कि जो यमुना रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं, जैसे केन रिवर है तो मध्य प्रदेश के पन्ना डिस्ट्रिक्ट में, इसको बेतवा रिवर उत्तर प्रदेश से कनेक्ट कर रहा है, तो यही पूछा गया था, उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश से संबंधित है ये केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट। आगे आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम पूछा गया था, तो ये तो आप सभी जानते होंगे कि हर बार पढ़ते हैं जब भी आईएमएफ से संबंधित कोई क्वेश्चन आता है, तो क्रिस्टालिना जॉर्जीवा। कर्नाटक गवर्नमेंट के एक एमओयू से क्वेश्चन पूछा गया था। कर्नाटक गवर्नमेंट ने एक एमओयू साइन किया है Israel based ISMC Analog Fab Private Limited के साथ, जिसके तहत ये एक सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन प्लांट स्टेट में सेट सेटअप करेगा 22,900 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट के साथ। आगे देखेंगे, एक पूछा गया था कि India has set up its first ever liquid mirror telescope at Devasthal observatory in Uttarakhand, Nainital. फिर आपसे national asset reconstruction company limited के बारे में पूछा गया था, बैड बैंक कहते हैं जिसे एनएआरसीएल, ये मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया हुआ है कि किस तरह से काम करते हैं। उसके बाद captain Abhilasha Barak becomes the first women officer to join the army aviation corps as combat aviator, ये पूछा गया। फिर लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ वीट पूछा गया, तो चाइना है, उसके बाद फिर इंडिया है। अगर हम वीट एक्सपोर्टर की बात करें तो रशिया लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है। जोमेटो के फाउंडर का नाम पूछा गया, काफ़ी चर्चा में रहते हैं, दीपेंद्र गोयल। पंजाब के गवर्नर से संबंधित एक क्वेश्चन था, एग्जैक्ट क्वेश्चन क्या था, सीधा सीधा पूछा गया था या क्या था, पर आपको जानना चाहिए पंजाब के गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित हैं। सॉइल्ड नोट्स के बारे में पूछा गया था, soiled notes are those which have become dirty and slightly cut, notes which have numbers on two ends, that is notes in the denomination of rupees 10 and above which are in two pieces are also treated as soiled note.
फिर पूछा गया industrialist Gautam Adani, Supreme Court lawyer Karuna Nundy and Kashmir rights activist Khurram Parvez, इनको टाइम मैगजीन्स की जो लिस्ट है 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल ऑफ 2022 इसमें शामिल किया गया। यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल के बारे में पूछा गया था Antonio Guterres. New green air airport पर कहाँ मंजूरी दी गई? ढोलेरा गुजरात में। उसके बाद thirty eighth meeting of the India Bangladesh joint river commission ये दिल्ली में हुई है। तो इस तरह से शायद पूछा गया था कि भारत और किस देश के बीच ये जॉइंट रिवर कमीशन हुई। Which scheme was launched in 2017 for pushing sports schemes? तो Khelo India youth scheme, youth games, ये तो आप देखते ही कह सकते थे, भले इसमें आपको हाँ अगर सन पूछ लेते तब थोड़ा दिक्कत होती, पर अगर सन नहीं पूछा गया था, केवल स्कीम का नाम पूछा गया था, तब तो आप आराम से बता सकते थे। वैसे और भी इस तरह की हैं, जैसे टॉप्स है, टारगेट ओलंपिक पोडियम वाली है, है ना, तो इस तरह से भी कन्फ्यूज़न हो सकता था वहाँ पर। उसके बाद ऐसा भी सुनने को आया कि नीरज चोपड़ा से संबंधित आया था, तो मैं आपको पूरा बता देता हूँ। Olympic gold medalist Neeraj Chopra clinched the silver medal at the World Athletics Championship 2022 to end India's 19 year long wait for a medal in the World Championship. This was India's second medal at the World Championships and the first podium finish since long jumper Anju Bobby George won a bronze medal at Paris in 2003. अब हम ये देखेंगे कि Current Affairs Funda ने किस तरह से परफॉर्म किया है। देखिए जितने भी क्वेश्चंस हैं मेरे पास, इन इनके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, इन्हीं क्वेश्चंस का मैं आपको दिखा रहा हूँ कि कैसे कैसे हमने ये सब कवर किया हुआ था। तो और जहाँ से पढ़ सकते हैं, हो सकता है उन्होंने भी कवर किया हो, औरों का मुझे नहीं पता, पर हम रिस्पॉन्सिबल हैं आपके लिए क्योंकि आप हम पर विश्वास दिखाते हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा कि किस तरह से परफॉर्मेंस रहा है। आगे और क्वेश्चंस मिलेंगे उनको टेलीग्राम पर हम शेयर करते रहेंगे स्क्रीनशॉट, क्योंकि ये कुछ ही क्वेश्चंस हैं तो उन्हीं का मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये क्वेश्चन देखिएगा, ये है आपका केन बेतवा प्रोजेक्ट से संबंधित। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख सकते हैं पूरा क्वेश्चन और इसके एक्सप्लेनेशन में भी दिया गया है उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश। आगे देखेंगे रिलायंस जियो के से संबंधित, तो यहाँ पर मैनेजिंग डायरेक्टर से संबंधित हमने क्वेश्चन बनाया था। इसकी पहली लाइन में एक्सप्लेनेशन में आप देखेंगे the board of Reliance Jio approve the appointment of Akash Ambani as the chairman of board. अगला ये देखिएगा, ये क्वेश्चन एक पूछा गया था कि इससे संबंधित जो जेट एयरवेज है तो इसके कंसोर्टियम का नाम कालरोक कैपिटल मुरारी लाल जलान कंसोर्टियम। अब ये क्वेश्चन हमने Assignment Questions में आपको कराया था, यकीन नहीं होता जनवरी 2021 का Assignment Questions की जो पीडीएफ है जिनके पास वो देख लीजिए। इसलिए मैं आपको कहता हूँ Assignment Questions के आंसर आप जरूर दिया कीजिए, केवल 10 से 15 लोग आंसर देते हैं। तो देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था और ये आपको हमने कराया हुआ है, देख लीजिएगा आप।
फिर एक पूछा गया, ये पंजाब के गवर्नर, ये तो आम बात है, बनवारी लाल पुरोहित। उसके बाद डोनेट और पेंशन इनिशिएटिव से संबंधित भी क्वेश्चन पूछा गया था, शायद इसका कुछ ये स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन था। तो आप इसमें जो ये लिखा है ना, एक्सप्लेनेशन जो हमने दिया है, इसके लास्ट पैराग्राफ में देखिए, under P M S Y M यानी कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, workers working in the unorganised sector in the age group of 18 to 40 years can register themselves and deposit a minimum of rupees 660 to 2400 every year depending on their age. तो इससे संबंधित कोई स्टेटमेंट था, शायद अनऑर्गेनाइज सेक्टर और एज ग्रुप कितना है अट्ठाईस चालीस, इससे संबंधित था। तो डोनेट ऑफ पेंशन इनिशिएटिव से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, ये भी कवर कराया हुआ है। आगे देखेंगे, ये पूछा गया फिर वर्ल्ड के हंड्रेड मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल के बारे में, नीचे आप नाम देख सकते हैं, करुणा नंदी और गौतम अडानी और एक्टिविस्ट खुर्रम परवेज़। तो हमने क्वेश्चन कुछ इस तरह से बनाया था कि इनमें से कौन शामिल नहीं है। आगे चेक करेंगे, देखिए बीस सितंबर का ही क्वेश्चन है। तो ऐसा सुनने में आया कि एस्पिरेंट ने बताया कि ऐसा ही पूछा था, भारत सबसे ज़्यादा क्या इंपोर्ट करता है, तो क्रूड ऑयल, पेट्रोलियम, ये सब। तो ये भी आपको कराया हुआ है, मैंने बताया हुआ है, अगस्त के डेटा में बताया था। है ये स्लाइड आपकी बीस सितंबर की। अच्छा, आगे ये दीपेंद्र गोयल से संबंधित तो आता ही रहता है। तो एक तो मैंने आपसे Assignment Questions में ही पूछा था, Deepinder Goyal the CEO of which company, Zomato, और यहाँ पर भी देख सकते हैं। और फाउंडर के नाम से भी कराया मैंने कि जोमेटो के फाउंडर कौन है, वो भी Assignment Questions में कराया हुआ है, उसकी कटिंग मैंने यहाँ पर नहीं लगाई है। फिर ये नीरज चोपड़ा से संबंधित क्वेश्चन आ गया, जो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप से संबंधित रहा। उसके बाद साइक्लोन से संबंधित क्वेश्चन बताया गया कि मई जून में कोई साइक्लोन से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था, तो मेरे हिसाब से तो ये आसानी ही होना चाहिए, ठीक है। तो ये आसानी जो है साइक्लोन आया था और इसका नेम दिया था श्रीलंका ने। उसके बाद ये भी लिखा है लास्ट लाइन में देखिए, the cyclone that will form after Asani will be called Sitrang, a name given by Thailand. उसके बाद ये क्वेश्चन देखिए, भी अच्छा क्वेश्चन था, रैंकिंग के हिसाब से ये जरूर पूछते हैं, वीट में, ऑयल में कौन प्रोड्यूसर है, एक्सपोर्टर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे लास्ट में India is world's second largest wheat grower behind China. तो चाइना क्या है, लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इसका। आगे देखें अगर हम, तो पहली लाइन में लिखा हुआ है आईएमएफ की मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम, देख सकते हैं आप। फिर देखें who has become the first women combat aviator of the Indian army, Abhilasha Barak. आगे अगर हम देखें तो ये है आपका बैड बैंक से संबंधित, तो ये मैंने आपको डिटेल में कई बार बताया है और आप यहाँ पर दे, दे, देख भी सकते हैं, बैड, ये बैड लोन संबंधित पूरी डिटेल में लिखा हुआ है। जब भी चर्चा होती है हमेशा आपको मैंने समझाया कि क्या चीज़ होती है। अच्छा, उसके बाद ये आपका इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप हो गया नैनीताल उत्तराखंड में।
उसके बाद अगर हम देखें तो ये है आपका इन्फोसिस से संबंधित, सीईओ कौन है, सलील पारेख। आगे देखें कर्नाटक वाला करंट अफेयर्स हो गया, ISMC analogue fab private limited वाला करंट अफेयर हो गया, कवर्ड है। आगे अगर हम देखें तो केवीआईसी से संबंधित ऐसा बताया गया कि क्वेश्चन पूछा गया था, तो मैंने देखी केवीआईसी की पूरी डिटेल यहाँ पर नीचे दी हुई है। ये क्वेश्चन आया था केवीआईसी का, मैंने आपसे कराया था जब मनोज कुमार ने केवीआईसी के चेयरमैन के तौर पर पद संभाला, तो मैंने नीचे आपको डिटेल में बताया था के वी के वी आई सी के बारे में पूरा कि किस एक्ट के तहत बना था ये, Khadi and village industries commission act of 1956, पूरी डिटेल बताई गई है। यदि इसमें से ही आया था तो अच्छी बात है, अगर कुछ और था तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। आगे देखें फिर ये फाइव जी ऑक्शन के बारे में पूछा गया था, तो किसने ऑक्शन को टॉप किया है, तो जियो ने इस ऑक्शन को टॉप किया था फाइव जी के लिए जो स्पेक्ट्रम ऑक्शन हुआ। आगे अगर हम देखें तो यूनेस्को का वो जो, जो भारत 2022 से 2026 साइकिल के लिए चुना गया है, वो ये वाला क्वेश्चन है, ये भी आपको हमारे पीडीएफ में मिल जाएगा। उसके बाद ये क्वेश्चन भी आया था, देखिए कितना प्यारा क्वेश्चन है ये, मैंने कराया भी आपको इसी तरह से है, शायद पूछा भी इसी तरह से गया था, इसकी फुल फॉर्म पूछी गई थी या आई का मतलब पूछा गया था शायद। The RBI has directed all banks, automated teller machine networks and white label ATM operators to provide the option of ICCW at their ATMs. What is ICCW? तो ICC का मतलब क्या हो गया, इंटरऑपरेबल कार्डलेस कैश विड्रॉल। तो ये क्वेश्चन भी आपका कराया हुआ है। अब बात करेंगे आपको तैयारी कैसे करनी है। देखिए करंट अफेयर्स की तैयारी आप जहाँ से भी कर रहे हैं, मेन यही है कि आप उसको बार बार रिवाइज़ करें। और यदि आप Current Affairs Funda से तैयारी कर रहे हैं तो इतना मैं श्योर करता हूँ इतने नंबर आप ले आएंगे कि हाँ आपका जो है नैया पार हो जाएगी आगे की, बशर्ते आप दूसरे सब्जेक्ट्स में भी अच्छा परफॉर्म करें। तो देखिए मेरे पास जितने क्वेश्चन हैं इनमें मैंने आपको सबके प्रूफ दिखा दिए हैं, केवल एक क्वेश्चन उसमें नहीं आया, वो मेरे को मिला नहीं क्योंकि सितंबर में है शायद, वो सितंबर की पीडीएफ रेडी हो रही है। तो ये देखिएगा आप, हमारे Current Affairs Funda का मटेरियल यदि आप यूज़ करते हैं तो काफ़ी बेनिफिशियल रहता है, क्योंकि Assignment Questions में आपको काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन पूछे जाते हैं और डेली क्वेश्चंस तो आपको कराए जाते हैं और रिवाइज़ भी किया जाता है। तो यदि आप चाहते हैं हमारा मटेरियल लेना तो देखिए Current Affairs Funda app को इंस्टॉल कर सकते हैं और Current Affairs Funda app को इंस्टॉल करेंगे तो हमारी yearly current affairs membership plan आपको मिल जाएगा। अभी टेन परसेंट का ऑफ चल रहा है, आपको कूपन कोड अप्लाई करना है CAF10, तो ये आपको मिल सकता है हमारी Current Affairs Funda app से। अच्छा, इसमें एक ये भी है कि आप ऐप से पढ़ना चाहे ऐप से पढ़ सकते हैं, और यदि आप वेब बेस्ड चाहते हैं तो वेब बेस्ड भी आप इसको पढ़ सकते हैं। वेब पे लॉगिन कीजिए, उसका ऑप्शंस भी आपको मिल जाएगा इसमें, और डाउनलोड कीजिए, प्रिंट आउट निकलवाइए। तो केवल चार अक्टूबर तक ये आपके पास ऑफर है, टेन परसेंट ऑफ चल रहा है हमारे कंप्लीट पीडीएफ मटेरियल पर एक साल के लिए वैलिड रहेगी और पिछला भी आपको मिलेगा जो 2022 जनवरी 2022 से लेकर अब तक का भी पीडीएफ मटेरियल मिलेगा और अगले साल तक मिलता रहेगा, एक साल तक। जैसे आप अभी अक्टूबर में खरीद रहे हैं तो अक्टूबर 2023 तक आपको पीडीएफ मटेरियल मिलता रहेगा। तो आने वाले एग्जाम है, तो किसी अगर आपको समझ में आता है हमारा Current Affairs तो किसी भी तरह का मन में डाउट मत रखिए, क्योंकि देखिए एग्ज़ाम इतने आजकल इतना कंपटीशन है तो क्यों आप इत-, इतना एक मतलब होता है ना, कोई कोई बच्चा थोड़ा लालच कर जाता है, है ना। लेकिन अगर आपको समझ में आ रहा है, आप ये देखिए ना, एक बार ही मान लीजिए आपने कोई कोर्स खरीदा, मैं अपने कोर्स की बात नहीं कर रहा हूँ, कोई और भी कोर्स हो, यदि आपको उसको पसंद आ रहा है, आपको समझ में आ रहा है तो आप उसको बाय कीजिए, है ना। ठीक है, मान लीजिए आपको, अ, उससे कुछ बेनिफिट नहीं हुआ, लेकिन अगर हो जाता तो तब तो आपकी पूरी लाइफ बन जाती ना, है ना। तो वही बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि यदि आपको समझ में आता है, हमारा पीडीएफ मटेरियल अच्छा लगता है, डेली करंट अफेयर सेशन देखिए, और यदि आप बाय करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में दे दूंगा। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट Ques हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की, अ, प्लेलिस्ट दी गई, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फॉलोअर्स के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.